लग्जरी कार निर्माता मर्सिडीज-बेंज ने हाल ही में अपनी फ्यूचरिस्टिक इलेक्ट्रिक कार EQXX का खुलासा किया है। कंपनी का दावा है कि इस इलेक्ट्रिक एक बार चार्ज होने पर 1000 किलोमीटर की रेंज दे सकती है। यह वाहन एक नए प्रौद्योगिकी प्लेटफॉर्म का हिस्सा है, जिसे कंपनी इलेक्ट्रिक वाहनों की दक्षता में सुधार लाने के लिए तैयार कर रही है। पिछले साल जब मर्सिडीज-बेंज ने EQXX के कॉन्सेप्ट मॉडल का खुलासा किया था, उस समय इसकी रेंज 1200 किलोमीटर बताई गई थी। हालाँकि नए मॉडल की रेंज 1000 किलोमीटर तक सीमित है। मर्सिडीज-बेंज का कहना है कि यह कार अब तक की सबसे एफिशिएंट इलेक्ट्रिक कार है, जो 1000 किलोमीटर से अधिक की रेंज के साथ आती है। कंपनी इसे ग्राहकों के लिए 3 जनवरी 2022 से उपलब्ध करेगी। मर्सिडीज ज्यादा रेंज देने वाली कॉम्पैक्ट इलेक्ट्रिक कारों को विकसित करने पर ध्यान दे रही है और वीएन EQXX के साथ कंपनी ने पहली उपलब्धि हासिल की है। कार निर्माता का कहना है कि वह ऐसी कारों को विकसित करना चाहती है जो सिंगल चार्ज पर 1000 किलोमीटर तक की रेंज दे, जबकि बैटरी की खपत केवल एक यूनिट किलोवाट ओवर में हो। मर्सिडीज-बेंज EQXX 100 किलोमीटर के सफर में केवल एक किलोवाट ओवर ऊर्जा की खपत करती है। इस वजह से इसकी क्षमता मर्सिडीज-बेंज की EQ इलेक्ट्रिक कारों से भी अधिक है। EQXX इलेक्ट्रिक कारों में लगाई जाने वाली बैटरी सेल का घनत्व EQ की बैटरी के मुकाबले 20% अधिक है। इस वजह से EQXX की बैटरी ज्यादा चार्ज स्टोर करने में सक्षम है। भारत में मर्सिडीज-बेंज अपनी EQC इलेक्ट्रिक SUV की बिक्री कर रही है। मर्सिडीज-बेंज ने पहली बार 2018 में यूरोप में EQC इलेक्ट्रिक SUV को पेश किया था। कार निर्माता ने देश में अपनी पहली इलेक्ट्रिक SUV को पिछले साल के अंत में CBU, CBU मार्ग के माध्यम से भारत में लॉन्च किया था। यह भारत की लग्जरी कार सेगमेंट की पहली इलेक्ट्रिक कार है। मर्सिडीज-बेंज EQC 400 किलोमीटर की प्रमाणित रेंज के साथ आती है। कार निर्माता इसकी बैटरी पैक पर आठ साल की वारंटी देती है। EQC में एक floor mounted 80 K W H lithium ion battery का इस्तेमाल किया गया है, जो एसिंक्रोनस मोटर्स को पावर देता है। यह SUV 408 bhp power और 765 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। वहीं इसकी टॉप स्पीड 180 किमी घंटे तक सीमित है। ये एसयूवी शून्य से 100 किमी घंटे की रफ्तार मात्र 5.1 सेकंड में हासिल कर सकती है। डॉट मर्सिडीज-बेंज भारत में EQC की बिक्री को बढ़ाने के लिए इसे नए शहरों में लॉन्च करने की योजना बना रही है। कंपनी के मुताबिक।
इसे आने वाले कुछ महीनों में 50 नए शहरों में उपलब्ध किया जाएगा। मौजूदा समय में यह छह शहरों में बेची जा रही है। फिलहाल कंपनी भारत भर में अपने डीलरशिप और सर्विस नेटवर्क को EQC के लिए तैयार कर रही है। डॉट हाल ही में कंपनी EQC की कीमत में चार दशमलव सात लाख रुपए की बढ़ोतरी की है। अब यह कार भारत में एक दशमलव शून्य चार करोड़ रुपए एक्स शोरूम की कीमत पर उपलब्ध है। भारत में इस एसयूवी के दूसरे बैच की बुकिंग मार्च से शुरू है। इसकी डिलीवरी सितंबर महीने में शुरू कर दी गई है। डॉट हाल ही में कंपनी ने अपनी भारतीय वेबसाइट पर दो नई इलेक्ट्रिक कारों को लिस्ट किया है। कंपनी ने एके इलेक्ट्रिक सेडान और ईक्यूबी इलेक्ट्रिक एसयूवी को अपनी वेबसाइट पर लिस्ट किया है। कंपनी ने खुलासा किया है कि भारत में नई इलेक्ट्रिक कारों के लॉन्च को लेकर अभी उसकी कोई योजना नहीं है। भारत में फिलहाल कुछ सालों तक कंपनी अपनी एकमात्र इलेक्ट्रिक एसयूवी EQC की बिक्री करने वाली है। कंपनी ने संकेत दिया है कि 2023 के बाद भारत में नई इलेक्ट्रिक कारों को लॉन्च करने की योजना बनाई जा सकती है।